Hello everyone, welcome to NEET U G in ten brought to you by Unacademy, जो कि इंडिया का लार्जेस्ट ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म है। यहाँ आपको मिलती हैं daily live classes, live test and quizzes, structured courses, unlimited access, हमारा जितना भी मटेरियल है, जितने भी वीडियो लेक्चर्स हैं, लेकिन उसके लिए आपको हमसे जुड़ना होगा। Unacademy learning app download करें गूगल प्ले स्टोर पे जाके, iOS ऐप स्टोर पे जाके, एंड हमारे सारे फीचर्स अवेल करने के लिए आपको लेना होगा हमारा पेड Subscription neet ug के लिए, जिसके कई ऑप्शंस अवेलेबल हैं, one, three, six, twelve, twenty four. NEET U G का सिलेबस थोड़ा वास्ट है, थोड़ा टाइम टेकिंग होता है, इसलिए एक साल या दो साल के पैकेज सबसे ज़्यादा पॉपुलर है। एंड आप एक साल में देखेंगे सिक्स थाउजेंड ऐड करते हैं तो हो जाता है वो दो साल का package. On top of that मेरा कोड लव टेन ये यूज़ करते हैं तो मिलता है एक्स्ट्रा टेन परसेंट का ऑफ जो भी हमारी बेस प्राइस थी। मेरा नाम लव किशोर श्रीवास्तवा है, मैं मैकगिल यूनिवर्सिटी कनाडा में एज अ रिसर्चर इस समय काम कर रहा हूं। एंड अगर आप पर्सनली मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो मैंने अपना टेलीग्राम लिंक यहां ऐड कर दिया है। अब बात करते हैं ओवरीज की, ठीक है। हमने लास्ट लेक्चर में टेस्टिस के बारे में पढ़ा था, ठीक है, जो प्राइमरी, जो main male reproductive sex organ होती है, ठीक है। अब बात करते हैं कि फीमेल में क्या होता है, तो वहां टेस्टिस तो मेल की बात हो गई, तो इसी का काउंटर पार्ट, इसी का काउंटर पार्ट जो फीमेल्स में प्राइमरी सेक्स ऑर्गन्स हैं वो है ovary, ठीक है। तो अब जैसे हमने वहां पे एंड्रोजेंस टेस्टोस्टेरोन देखा था, टेस्टोस्टेरोन था, तो यहाँ क्या कहानी है चलिए देखते हैं। हाँ, थोड़ा सा जो फीमेल्स है उसमें because of menstrual cycle and ovulation चीज़ें काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड होती हैं, हम डिटेल में पढ़ेंगे, वो भी पढ़ेंगे जब ह्यूमन रिप्रोडक्शन पढ़ेंगे, ठीक है। तो अभी उसको डिस्कस नहीं करेंगे, नहीं तो कंफ्यूज हो जाओगे आप। अभी सिर्फ बेसिक बात करते हैं कि कौन से हार्मोन्स यहाँ से आ रहे हैं। हाँ, ध्यान से पढ़ना, क्योंकि जब हम फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़ेंगे, मेंस्ट्रुअल साइकिल पढ़ेंगे, वहां पे ये हार्मोन्स फिर से आएंगे, ध्यान रखना। अच्छा, तो अब बात करते हैं कि ओवरीज होती कितनी है। जैसे वहां पे हमने स्क्रोटल सैक की बात की थी, ठीक है, वैसे ही यहाँ पे ओवरीज एक पेयर होती है, एक पेयर यानी दो, two in number and one pair, located in the abdomen, abdomen में होती है, ठीक है। अब जो प्राइमरी सेक्स ऑर्गन है फीमेल की वो क्या है? ovary है। मेल्स में क्या था? टेस्टिस था, कंफ्यूज मत होना। अच्छा, अब बात आती है कि ये egg, ovum, ovum is egg, ये प्रोड्यूस करती हैं ओवरीज। ओवरीज का काम क्या होगा? एग प्रोड्यूस करना। टेस्टिस का क्या काम था मेन? स्पर्म्स प्रोड्यूस करना। एंड यही ओवम जो एग है और जो स्पर्म है फर्टिलाइज होके फाइनली एक एम्ब्रियो बनाता है, फीटस बनाता है, और फाइनली जो बेबी बनता है वो यही प्रोसेस होता है, ठीक। अच्छा, अब बात आती है कि हम ये जान लें कि ovary में और क्या क्या चीज़ें हैं, तो यहाँ पे steroid hormones, two groups of steroid hormones होते हैं। स्टेरॉयड याद रखना क्योंकि नेचर ऑफ हार्मोन बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी मैं आगे बताऊंगा, एक एक क्लासिफिकेशन ही कर दूंगा कि कौन से अमीनो एसिड या प्रोटीन वाले हैं, कौन से स्टेरॉयड हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट सवाल बनता है। तो एस्ट्रोजन या प्रोजेस्ट एंड सॉरी या नहीं एंड, क्योंकि दो अलग हैं तो या नहीं आएगा, एंड आएगा। एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन दो तरीके के हार्मोन्स यहाँ हमको मिलते हैं मेनली, ठीक है। अब देखते हैं कि क्या क्या काम होता है और क्या करते हैं ये। तो ovary, अब आप ovary का स्ट्रक्चर देखोगे तो बेसिकली इसमें फॉलिकल्स, फॉलिकल्स मैंने बताया था ना कि एक छोटी सी स्पेस जो कि कवर्ड होती है सेल से, मेम्ब्रेन से, ठीक है, वो फॉलिकल्स होते हैं। तो इसमें ओवेरियन फॉलिकल्स होते हैं और कुछ स्ट्रोमल टिश्यूज होते हैं। अब बात करते हैं कि जो एस्ट्रोजन है, एस्ट्रोजन, ठीक है, कभी कभी आप देखोगे ओ भी लिखा रहता है तो ई के पहले ओ एस्ट्रोजन, ठीक है, प्रोनाउंसिएशन इसका एस्ट्रोजन ही है, कंफ्यूज मत होना कि ये कोई नई चीज आ गई, दोनों सेम चीज है। एस्ट्रोजन जो है यही जो ओवेरियन फॉलिकल्स हमने बताए थे, ये ओवेरियन फॉलिकल्स क्या होते हैं, इसी के अंदर आपका ओवम प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो ओव्यूलेशन जब होगी तो यही ओवेरियन फॉलिकल्स जो हैं एग रिलीज करेंगे, ठीक है, कंफ्यूज मत होना, ओवेरियन फॉलिकल्स रिलीज करेगा तो क्या होगा, कुछ पार्ट ओवेरियन फॉलिकल का बचा रह जाएगा और जो एग ओवम रिलीज किया गया है वो जहां जाना है वहां जाएगा, ठीक है, क्योंकि अब बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है जो बचा हुआ पार्ट है, इसकी भी सिग्निफिकेंस बहुत ज्यादा है, क्यों है समझोगे टाइम में। अब एस्ट्रोजन तो हमने बता दिया जो ओवेरियन फॉलिकल से आया, ठीक है। अब ये जो रप्चर्ड फॉलिकल है जिसमें से जो हमारा ओवा था वो निकल चुका है, ठीक है, तो जो बचा रह गया पार्ट, जो बचा रह गया पास पार्ट उसको बोलते हैं कॉर्पस ल्यूटियम, ठीक है। एंड ये एक हार्मोन सीक्रेट करता है प्रोजेस्टेरॉन। बस प्रोजेस्टेरॉन का मतलब समझ लेना कि इसका पी है तो पी से ही याद करना कि प्रेगनेंसी से जुड़ा हुआ है। तो प्रेगनेंसी की हम बात जब करेंगे, हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, जैसा मैंने बताया जब रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़ेंगे तो डिटेल में हम डिस्कस करेंगे कि प्रोजेस्टेरॉन क्या करता है, कब प्रोजेस्टेरॉन का लेवल बढ़ेगा, कब एस्ट्रोजन का लेवल कम होगा। बहुत एक पूरी साइकिल है आपस में जो बहुत इंपॉर्टेंट साइकिल है जिसको जानना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अभी के लिए बस ये जान लो कि प्रोजेस्टेरॉन कहाँ से आया, कॉर्पस ल्यूटियम पे आया से आया, और जो एस्ट्रोजन था वो कहाँ से आ रहा था, ओवेरियन फॉलिकल जब इंटैक्ट स्टेट में था वहां से एस्ट्रोजन अभी आ रहा था, ठीक है। अच्छा, अब बात आती है कि टेस्टोस्टेरॉन, टेस्टोस्टेरॉन जो मेल्स में हमने पढ़ा था पिछले वीडियो में, वो क्या काम कर रहा था, वही काम फीमेल्स में कौन करेगा, एस्ट्रोजन करेगा। अच्छा, अब देखते हैं क्या काम कर रहा था वो। एसेसरी या सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन जो थी वहां पे बताया था ना, एपिडिडाइमिस हो गया, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स सॉरी सेमिनल वेसाइकल्स हो गए, प्रोस्टेट ग्लैंड हो गई, इन सब का जो मैच्योरेशन फॉर्मेशन था उसमें हेल्प कर रहा था टेस्टोस्टेरोन। तो अब देखते हैं फीमेल में कौन सी सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन्स हैं या एसेसरी सेक्स ऑर्गन्स हैं, ठीक है। तो वो काम में हेल्प करेगा, है ना, सीधी सी बात है। तो पहला चीज जो तुमने जानी कि सेकेंडरी या एसेसरी सेक्स ऑर्गन जो है उसमें काम करता है टेस्टोस्टेरोन, उसी का काउंटर पार्ट फीमेल्स में होगा एस्ट्रोजन, ठीक है। और और याद करो टेस्टोस्टेरोन क्या कर रहा था, प्यूबर्टी, प्यूबर्टी कर रहा था ना, कि जब आप एक जो कह सकते हैं एक टॉडलर हैं या एक बचपन से एक एडल्ट स्टेज में जा रहे हैं, मेल्स में तो फेशियल हेयर और बहुत सारी चीज़ें डेवलप हो जाती हैं, ठीक है। हाँ, वॉइस हो गई, ये दो, दोनों में कॉमन है। अब आप एक छोटे बच्ची की आवाज़ सुनेंगे या एक लेडी की आवाज़ सुनेंगे तो आप दूर से बता सकते हैं ना। ऐसे ही आप देखेंगे कि एक छोटा सा लड़का है या एक आदमी है फुल फ्लेजेड, तो दोनों की आवाज़ में आप कंपेयर कर सकते हैं। प्लस फीमेल्स में क्या होता है, मेमोरी ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो इन एडिशन जो बाकी चीज़ें हो रही हैं, अब अब यहाँ डिफ्रेंशिएट करना है आपको कि फेशियल है, दाढ़ी मूछ लेडीज़ में तो होती नहीं, तो ये कैरेक्टर उसमें से तो नहीं आएगा, ठीक है। लेकिन मेमोरी ग्लैंड्स जो फीमेल्स में प्रेजेंट होते हैं वो इसमें ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो इसको रटने की तो ज़रूरत है ही नहीं, बस समझना है कि अच्छा ये ये है, एसेसरी सेक्स ऑर्गन्स में आते हैं, बाकी सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, सब समझ में खुद ही आ जाएगा। कहाँ से आया था एस्ट्रोजन, ये ध्यान रखना है, ओवेरियन फॉलिकल से आया था। कॉर्पस ल्यूटियम से क्या आ रहा था, प्रोजेस्ट्रॉन आ रहा था, ठीक। अभी तो ये ब्रीफ में बता रहा हूं मैं, रिप्रोडक्टिव सिस्टम में डिटेल में पढ़ेंगे इसको, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। और वो एक काम टेस्टोस्टेरोन क्या कर रहा था, सेक्सुअल बिहेवियर रेगुलेट कर रहा था। तो यहां जैसे मैंने बताया टेस्टोस्टेरोन का काउंटर पार्ट एस्ट्रोजन है फीमेल्स में, तो एस्ट्रोजन यहां वो काम संभाल लेगा। प्रोजेस्ट्रॉन के लिए मैंने बताया था कि प्रोजेस्ट्रॉन अगर आ जाए तो क्या करता है, प्रोजेस्ट्रॉन से प्रेगनेंसी याद कर लो, ठीक। अच्छा, अब प्रोजेस्ट्रॉन का एक और काम है, ठीक है। क्या करता है ये, जो मैमरी ग्लैंड्स होते हैं, मैमरी ग्लैंड्स का काम क्या होगा, मिल्क स्टोरेज, सीधी सी बात है, है ना। तो मिल्क स्टोर जो होते हैं वो एल्वियोलाई, एल्वियोलाई कुछ नहीं, अब लंग्स में भी एल्वियोलाई पढ़ा था। एल्वियोलाई क्या हुआ, छोटे छोटे सैक पाउच टाइप स्ट्रक्चर है समझ लो, जिसमें कुछ भरा होता है। वहां क्या था, वहां क्या था, वहां एयर का एक्सचेंज हो रहा था, है ना। यहां क्या होगा, यहां जिसमें मिल्क जो प्रोड्यूस हुआ है वो स्टोर होगा इन्हीं एल्वियोलाई में। एल्वियोलाई कुछ नहीं है, पाउच लाइक स्ट्रक्चर है, सिंपल, बहुत कॉम्प्लिकेट मत करना। अब बात आती है कि उसमें फॉर्मेशन जो एल्वियोलाई आ रही है उसके फॉर्मेशन में और मिल्क सीक्रीशन में, मिल्क बनने में नहीं, ठीक है। मिल्क बनने में कौन सा हार्मोन मदद कर रहा था, मैं बता चुका हूं, जल्दी बताओ। प्रोलैक्टिन, ठीक है, मिल्क फॉर्मेशन में प्रोलैक्टिन हेल्प करता है, ठीक है। तो अब ये बेसिक बता दिया मैंने ओवरीज के बारे में। अब टेस्टिस और ovary को कंपेयर करके पढ़ोगे, दोनों गोनाड्स हैं, ठीक है, गोनाड्स के ही तो एग्जाम्पल हैं, तो समझ में आ जाएगा कंसेप्ट कि अच्छा ओके टेस्टोस्टेरोन है तो इसी का काउंटर पार्ट हमारा या इसी की बहन समझ लो, टेस्टोस्टेरोन भाई है तो टेस्टोस्टेरोन की बहन हो गई एस्ट्रोजन, दोनों के काम एक ही हैं। प्रोजेस्टेरोन कहाँ से आया, ध्यान रखना, काम ध्यान रखना। तो I hope कि एक बेसिक आइडिया लग गया हो ovary का। एंड uh, अगर ये लेक्चर पसंद आया कमेंट करो और बताओ क्या पढ़ना चाहते हो। And love ten code use करके अनअकैडमी से जुड़ो। मुझसे पर्सनली जुड़ना है तो मेरा टेलीग्राम लिंक नीचे दिया हुआ है। Thank you, thank you so much.